कुशेश्वरस्थान में JDU की बढ़त बरकरार है। कुशेश्वरस्थान में JDU की बढ़त बरकरार है और बता दें आपको कि 17वें राउंड के बाद भी JDU की भारी बढ़त है। लगातार JDU बढ़त बनाए हुए है। वही कुशेश्वरस्थान में 9,885 वोटों से आगे चल रही है। अगर बात करें तो लगातार JDU को अब तक 45,808 वोट मिले हैं। बड़ी खबर इस वक्त की तमाम दर्शकों को बता दें कि RJD को अब तक कुल 35,923 वोट मिले हैं। तो लगातार कुशेश्वरस्थान JDU बढ़त बनाते हुए वहां पर बरकरार है। JDU से अमन भूषण हजारी पर जनता ने भरोसा जताया है, यानी कि जताती हुई नजर आ रही है। ये 17वां राउंड है और अभी भी कई राउंडों की गिनती बाकी है। जल्दबाजी का फैसला नहीं, लेकिन रुझान जो जा रहे हैं उसमें ये साफ दिख रहा है कि कैसे जनता जो है वो भरोसा करती हुई एक बार फिर से JDU पर नजर आ रही है। चलिए सहयोगी शर्मिला का रुख कर लेंगे एक बार फिर से। शर्मिला, आप लगातार हमें जानकारी दे रही हैं कि किस तरीके से इस बार जो युवा है वो किस मूड में नजर आते हैं। और बिहार की अगर हम बात कर ले तो लगातार बिहार में रोजगार का मुद्दा एक अहम मुद्दा होता है। शर्मिला
बिल्कुल, बिहार में रोजगार का मुद्दा बेहद अहम मुद्दा है, महंगाई का मुद्दा भी अहम है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से जब इन पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि महंगाई बिहार का नहीं पूरे देश का मुद्दा है। ऐसे में विपक्ष को एक और मुद्दा मिल गया, उसने फिर विपक्ष ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को घेरने की पूरी कोशिश की। और अब रोजगार की बात कर लेते हैं। रोजगार करीब 1 साल होने वाले हैं सरकार बने, और ऐसे में 19 लाख लोगों को रोजगार का वादा जो सरकार ने किया था, विपक्ष भी सवाल कर रही है और युवा भी सवाल कर रहे हैं। महंगाई चरम पर है, कोरोना की त्रासदी हम सभी ने देखी, वैश्विक महामारी को हम सभी ने झेला। और दूसरे लहर की बात कर ले तो कोरोना भी खत्म नहीं हुआ है, कोरोना की रफ्तार बस अभी थमी है। और ऐसे में महंगाई चरम पर है, लोगों के जेब पर भारी असर पड़ रहा है। जेब पर लगातार पेट्रोल डीजल तेल की बात हो या फिर खाने की राशन की सामान की बात हो, लगातार ऐसे में बढ़ती जा रही है।
जी।
जो आम लोग हैं, जो मिडिल क्लास फैमिली है, उन्हें जीवन जीना जो है वो मुश्किल हो गया है। तो ऐसे में तेजस्वी यादव के पास एक बहुत अच्छा मुद्दा है जिसे वो लगातार भुनाने की कोशिश करते हैं और भुनाते भी हैं। तेजस्वी यादव ने जब अपनी जनसभा को संबोधित किया था तारापुर और कुशेश्वरस्थान में, तारापुर में उन्होंने एक बात कही थी, बड़ी बात कह डाली थी तेजस्वी यादव ने कि यदि मेरी सरकार बनी तो पहली कैबिनेट में लाखों लोगों को रोजगार देंगे। और ऐसे में लालू प्रसाद यादव ने अपने बेटे के इस बयान पर समर्थन कर दिया था। जब लालू प्रसाद यादव आए और जब उन्होंने जनसभा को संबोधित किया तो उन्होंने भी कह दिया कि मेरा बेटा यदि मुख्यमंत्री बनता है तो लाखों लोगों को रोजगार मिलती है। तो रोजगार को लेकर लगातार जो विपक्ष है वो जनता को अपनी ओर करने में।